हेलो अब्रीवन वेल्कम टु शायन अकेडमी तो आज के वीडियो में मैं आपको क्लास 10 का मीन स्टार्ट कराने वाला हूं जिसमें हम देखेंगे कि गुरूपड डाटा का मीन कैसे निकाला जाता है statistics chapter अगर आप अच्छी तरीके से समझना चाहते हैं तो class 9 का जो चैप्टर statistics है वह आपको अच्छी तरीके से आना चाहिए इसलिए मैंने पहले ही उष्चेप्टर को अपने सेनल पर बनाया हुआ है अगर आप सच में statistics chapter अच्छी तरीके से सीखना चाहते हैं तो i button पर जाके जो statistics प्लेलिस्ट मैंने पहले से बनाई हुई है उसके वीडियोस देखें तब जाके आपको आज का वीडियो बहुत अच्छी तरीके से समझ में आएगा अगर आप पूरी प्लेलिस्ट नहीं देखते हैं तो मीन मीडियन मोड का जो पिछला वीडियो था कम से कम वह आपको जरूर देखना चाहिए वरना आप बिना उसके 10th क्लास का मीन मीडियन मोड डंग से नहीं समझ सकते हैं तो मैं मान के चलूंगा कि आप इन वीडियो को अच्छी तरीके से देख के आगे बढ़ रहे हैं आज की वीडियो को शुरू करते हैं सबसे पहले क्या होता है वह सब में प्लेइलिस्ट में शुरू से बता चुका हूं आपने अगर देखिए तो उसमें पहला वीडियो आपको स्टैस्टिक के इंट्रोडक्शन का मिल जाएगा फिर डाटा अन्टूर्ट डाटा यह क्या होता है यह भी हम पहले अच्छी तर क्लास इंटर्वल देखने मिल जाएंगे ऐसा डाटा जो गुरूप में नहीं है और वहां पर आपको क्लास इंटर्वल देखने नहीं मिलेंगे अग्जांपल की अगर हम बात करें तो मान लीजिए एक क्लास में 20 स्टुडेंट्स है और इसमें सभी के मार्स बता दिये कि एक अरे एक स्टुडेंट्स के लिए अलग-अलग से नंबर बताएगा है तो यह अंग्रूप्ड डाटा होता है अग्रूप्ड डाटा देखने को कैसा मिलेगा तो सेम डाटा को हम क्लास में कर सकते हैं हम बोल सकते हैं कि सतर से असी वाले जो हैं वह मान लीजिए दो बच्च करें दो आपको एक डिफरेंस मीन मीडियन मोड की बात कर दिऊ वह अंगरूप्ड डाटा के लिए की गई अब अगर आप में है तो आपको इतना पता होना चाहिए कि टेंट क्रास प्कलास में मीन मीडियन मोड निकाननी करें कि में पहले समझ व 현재 UK tour जो कि अंगुरूब्ड के लिए पहले हमको निकालना आना चाहिए फिर गुरूब्ड का आपको इस चैप्टर में सीखने मिल जाएगा तो यह हुआ गुरूब्ड डाटा और नाइन्थ और टेंथ के सिलेबस में क्या डिफरेंस है वो मैंने आपको बता दिया अब बढ़ते है कि अंगुरूब्ड को गुरूब्ड में करना पड़ जाता है जिससे कि हमारा जो डाटा उससे हम अच्छी इंफोर्मेशन आप्टेंड कर सके तो उसको करने के कुछ तरीके होते हैं जो कि पहले के वीडियो में बता चुका हूं बट आपको मैं थोड़ा शॉट में बत चता है कि 75 73 21-17 इस तरीके से आप देख रहा है कि थी भीजब चो पर प्रणाना थो क्लास हमको बनानी पड़ेगी रास कैसे बनाएंगे यह की जो ढाटा धाक श्की क्लास मतलब हम बोलेंगे कि यह जो डाक ताइसको शॉट फर्म में प्रण आपको करने के लिए क्लीज को मों आप्य समझेने के लिए क्लास बनानी पड़ी होरे उंधा हम अपने मन से बना छquiera कैसे कि हम चाहें तो जीरों से दस वालों को, अलग कर सकते हैं दस से बीस सथीज्ट को अलग कर सकते हैं अब समझेट से करते करते 90 से 100 तक हम पूरी टेवल बना सकते हैं और फिर नंबर ऑफ स्टुडेंट्स को यहां पर लिख सकते हैं तो आप 20 बच्चों को जब फिल कर दो के यहां पर तो वह सकता है जीरो से 10 में 2 बच्चे आ जाया है इस तरीके से चार आ यहां पर एक ही रहे इस तरीके से आप समझ रहें कि पूरी टेवल बनाई जा सकती है यहां पर आपको बड़ी ही सिंपल सी चीज है जो समझनी चाहिए कि कि लास जो है वह हम अपने मन से बनाते हैं मतलब यहां पर से यह एक क्लास ठीक है और उस डाटा को आप उसी हिसाफसे फिर अरेंच कर लोगें तो इस तरीके से आप देख रहे हों कि आप लुग तर दाना से आपको समझबिव बनाते हैं ऑप Account आपको समझें में अना चाहिए अब सब शोर्ग तरह पहले के वीडियोस में अचि तरीके से और छुका है बट मैं आपको एक रिवाइस करा रहा हूं इसको बोलते हैं अपर लिमिट ओफ एअपर लिमिट ओफ क्लास अब क्लास का डाटा हमको कई बार डिवन रहता है सवालों में आगे देखोगे कि इस तरीके से टेबल रहेगी अब जैसे की हमसे पूछा गया है कि 10 20 में तो हमको इत्ता तो पता है कि 10-20 में तीन लोगों के नंबर आए हुँ है पर इनके नंबर हमको एक्जैक्ट नहीं पता गुरूब्ड डाटा में यही दिक्कत आती है अन गुरूब्ड डाटा में आप देख रहे हैं कि हमको देखने मिल जाएगा कि इसके 75 इसके 73 इसके 21 तो कि यहां पर आप देखिए कि यहां पर हम नहीं बता सकते इस डाटा की मदद से हम नहीं पता सकते इन तीनों मैंसे किसके 25 एक तो ऐसी समस्या को हो सॉल करने के लिए हम क्लास मार्क ले लेक्या होता है कि हमको इतना तो पताएगी इन तीन बच्चों के 10-20 के पर यह नहीं पता कि कितने आएं तो इस क्लास का बीच वाला नमबर ले लेते हैं और क्लास माक निकालते कैसे हैं तो 10 प्लस 20 बैद दो कर दो तो यह किता रहाएगा 30 बैदो यानि की 15 15 अब 15 आ गया तो हम बोलेंगे कि इन लेदिटे बीच वाले नमबर माले यानि की हम मालेंगे इन तीनों के कितने नमबर आया 15 नमबर तो यह हुता है क्लास मार्क और डाटा में हमको क्लास मार्क मान के ही आगे सवाल सौल करना रहता है तो इसका फॉर्मूला क्या बन जाएगा अपर लिमिट प्लस लूर लिमिट बाई तो यह आपको एक चीज जो समझ में आनी चाहिए इसका तरीका क्या है वो मैंने आपको बता दिया है अब हम बढ़ते हैं आगे की तरह आगे आ चुका है अरिथमेटिक मीन जो कि मैं पिछले वीडियो में बहुत ही डीटेल में कवर कर चुका हूं उसके सवाल भी मैंने बताइए बाट आभी doing के लिए में थोड़ा बहुत बता दिता हूं तो और्िथमेटिक मीन क्या करता है यूनिफॉर्म कंडाटा हमको दे देता हमारा रहता है वो नौन यूनिफॉर्म रहता था मोस्ट आपड़ सब्समेटिक क्या करता को क्यों पर पर एकज में ए बी और सी इसके पास 100 रुपे हैं इसके पास 200 रुपे हैं इसके पास 300 रुपे हैं यह एक्जाम्पल मैं पहले भी पिछले वीडियो में बता चुका हूं तो अरिफ्मेटिक मीन कैसे निकालेंगे कि इन तीनों का सम कर दो तो वह आजाएगा 100 प्लस 200 प्लस 300 और डिवाइड कितना करना पड़ेगा नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन तो यह कितना आजाएगा 600 बाए तो आप देखिए कि 200 अगर मीन है इसका मतलब इस पर भी 200 रुपे माल लो इस पर भी 200 रुपे माल लो नॉन यूनिफॉर्म को यूनिफॉर्म में कनवर्ट कर दिया यह होता है अरिफ्मेटिक मीन का काम और अरिफ्मेटिक मीन निकालते कैसे हैं तो अन्गृप्ड डाटा के लिए अरिफ्मेटिक मीन पहले के वीडियो में मैंने बताया था कि नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन जो होती है उनका टोटल तो जैसे कि एफ आई हमको गिवन रहता है और एक्स आई क्या होता है जो हम एंट्री की बात करने उसको एक्साई बोलते तो जैसे कि आपको अबुक्र हो जायगा यह मालो़ोडो दो है इस तरीके से रएगा तो हमको सिगमा ऐफ आइब आइक्स आई अप्वां को सब्सक्रोन होता है और न cosmium फॉर्म에서 मिन खरको में केहते हैं और फ्तूर्वेशन को मिन केटे हैं और अब्लोर्ब। कैसे है टोटल कर दो अपोन नंबर ओफ कि ऑब्जर्वेशन से उसको डिवाइड कर दो तो आप देखिए कि यह जो फॉर्मुला है और यह जो बात है वो दोनों सेम बात है इधर भी हम वही कर रहे हैं जब आप एकसाई करोगे अभी मैं आपको सवाल करके दिखाता हूं तो एकसाई क्या है एक तरीके से टोटल है और सिक्मा एकसाई का मतलब क्या है कि नंबर ओफ वो ऑब्जर्वेशन कितनी है आईए हम इसको एक्जांपल के थुरू देख लेते हैं बस आपको यह पता होना चीए कि एकस बार का यह फॉर्मूला होता है एक्जांपल देख लेत आठ लोगों के आए हैं पचास नंबर दस लोगों के आए हैं इस तरीके से पूरे की पूरी टेबल है और यह जो टेबल है वह अंगुरूप्ट डाटा है क्योंकि यहां पर हमको क्लास नहीं दिख रही है तो इसका मीन कैसे निकालेंगे वह हम देखते हैं आप देखिए क यहां पर हमको इस टेबल को पहले फिल करना पड़ेगा इसमें एक्स आई की वेल्यू कौन-कौन सी यह यहां पर लिख लेते हैं तो दस तीस पचास सत्तर और असी कि एफाई कितना के बाने वह भी रिखनेंगे साथ आठ दस पंद्रा और दस तो टोटल लोग कितने होगा है हमको यह काउंट करना पड़ेगा तो वह आप कैसे करोगे यहां पर सिग्मा आप निकाल लो वह कितना आ जाएगा साथ और आठ पंद्रा पंद्रा तीस तीस और दस चालिस और दस पचास लोगों का यह डाटा है पूरा का पूरा अब एक साई एफाई आप मल्टिप्ल पहोता है तो यह जाएगा 105 और 0 एक और लग जाएगा दस इंटू आठ आठ तो आप यहां से समझ रहे हो कि हमने एक्स बार निकालने के लिए यह सब काम किया और एक बार होता ता सिगमा एफाई एक साई अपॉन सिगमा एफाई तो सिगमा एफाई मैने यह निकाला को जोड़ लेते हैं यह जाएगा 70 240 310 और 50810 और 1,000 1810 1860 यानि 2660 जीरो से जीरो गया यह कितना जाएगा पांच से चले आएगा पांच बार और 163.2 53.2 जो है वह मीन की वेल्यू आ रही है तो इस तरीके से हमने इस वाले data का mean निकाल दिया अब हम एक औरalet गूसामपल देख लेते हैं इस बार हमको सवाल जो है वह दूसे तरीके से गेवन है इस बार हमको यह k डिकारनी है और हमको इस बार देखिए मेंकिता गेवन है इस data का में Em दी रखा चाँध है तो एकस बार हमको गेवन है 14 और के फाइंड करना है तो हम कर सकते हैं बिल्कुल वापे से हम को यह टेबल करनी पड़ जाएगी पहले की तरह तो वह हम कर लेते हैं एक साई कितना है पांच दस पंदरा बीस और पच्चीस यह कितना है सेवन के एट फोर फाइव तो सिग्मा एक साई एफाई हम निकाल पड़ेंगी पांच इन्टू साथ कितना थर्ट्टी फाइव यह ना टैनके यह आठ इन्टू पंदरा यह तकी सब्सक्रों बीस पाच्चेस एपांच एक सो पच्चेसे हम एक से बार निकाल लेंगे तो एक सिग्सार हम को गिवन है इस बार वह कितना है पॉर्टीन गिव लेते हैं और आट 15 15 और पांच 20 और 4 24 प्लस के तो नीचे कितना जाएगा 24 प्लस के यह सिग्मा एफाई हो गया सिग्मा एफाई के बाद सिग्मा एक साई एफ़ निकालेंगे तो यह कितना जाएगा आप देखिए 125 में जब आप 35 जोड होगे करने के लिए क्या होगा यह जो नीचे वाला ब्रेकेट है वो इसके साथ मल्टीप्ला हो जाएगा तो 14 इंटू 24 प्लस के आएगा दिस एकॉल टू 360 प्लस 10 के यह इतना हो जाएगा 14 इंटू 24 वह अभी हम कर लेंगे प्लस 14 के बराबर 360 प्लस 10 के अब यह 10 के यह जाएगा तो 14 के 10 के यह जाएगा तो माइनस का यह जाएगा 360 माइनस 14 इंटू 24 करना पड़ेगा डंडा क्रोस डंडा से हम फटाफट से सॉल्ट कर लेंगे 16 और एक केरी 4 और 8 12 और एक केरी 13 के तो आप देखी यह कितना आ गया चार और 24 और यह कितना आ गया फॉर के तो कि बराबर कितना जाएगा ट्वन्टी फॉर बाय फॉर विच इस के कोल टू सिक्स यह हमारा क्या है तो इस तरीके के सवाल को हम ऐसे सॉल्व कर सकते हैं यहां पर आपने देखा कि अगर डाटा में सब्सक्राइब और मीन की वेल्यू गिवन हो तो सेम फॉर्मूला हम लगाएंगे और आंसर ले आएंगे यह हुआ इसका अब बढ़ते हैं आगे की तरफ तो अभी तक जो आपने देखा वह पहले का रिवीजन था अभी तक अपने 10th क्लास की कोई भी ज्यादा बात नहीं करी थी सिर्फ पहले क्लास का रिवीजन चल लाता जिससे कि आपको याद आ जाए कि मीन होता क्या है अब हम बात करते हैं कि जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था क्लास 10 में हमको गुरूप डाटा का मीन निकालना सीखना है और उसके तीन तरीके होते हैं पह अब को समझ में आ गया तो बाकी के दो तो आपको और सिंपल लगेंगे बच्चों को क्या लगता है कि यह वाला सबसे आसान है और यह तोनों टफ है यह सबसे टफ है अगर कैलकुलेशन की बात करें और यह सबसे यह वाला तीसरे नमबर का और मैं आपको पूरा डिटेल म समझे कि यह तिनों होते कि हैं टारेंक्ट में अभी जो मैंने आपके देर से पढ़ाया था वहीडारेक्ट में घड़ता उसमें कुछ टोटल अपको number of observation यह आपको याद रखना है तो यह आप हमेशा निकाल लोगे number of observation निकालते हैं सिक्मा f i से और टोटल निकलता है x i को f i से multiply करके अब इसमें बस एक समस्य आएगी जो कि में स्टार्टिंग में बता चुका हूँ कि जब हमको value नहीं पता रहती कि 10 से 25 में दो लोग है यह तो पता है पर उनका जो value कितना आएगा तो आप हमेशा क्या करोगे कि इनकी value क्लास मार्क के के साब से मान लोगे अगर आप इतना समझ गए हो तो इस वाले में कुछ भी नहीं है इस बार हम क्या करेंगे वापस से टेवल बना लेंगे यहां पर बोला है कि 10 से 25 के बीच में दो लोग है इसका मतलब उन दोनों लोगों की value क्या होगी 10 प्लस 25 बाइदो आप कर दो तो क्लास मार्ग का फॉर्मूला मैंने बताया था अपर लिमिट प्लस लोवर लिमिट बाइट कर दो तो अपर लिमिट 70 लोवर लिमिट 55 दोनों को जोड के दो से डिवाइड कर देंगे तो 70 और 50 120 और 125 बाइद दो हो जाएगा यह हो जाएगा 62.5 इसका मतलब यह जो छे अब देख रहे हो कि क्या होगा सबसे पहले हमारे पास क्लास आगए तो दस से 25 की एक क्लास है पच्चिस से 40 की है 40 से 55 की है 55 से 70 की है 70 से 85 की है और एक क्लास और है तो हम उसको अलग से लिख लेते हैं मैंना उसका कॉलम बनानी पाया 85 से 100 अब आप अगर इतना समझ गए हैं कि क्लास मार्क होता क्या है तो हम उसको इजीली फिल कर सकते हैं Classmark 10 से 25 निकालेंगे, तो कितना आ जाएगा सेवंटीन पॉइंट फाइव इसका निकालोगे तो निकालोगे तो वो उतना जाता है सो फॉरती सेवंटय फाइव सासे निकालते शारी जिवन इसकी दो इसकी तीन इसकी साथ इसकी यद्ट इसकी चे और इसकी भी छे इसके लिए इसके लिए मुझे इस्तवाल करना पड़ेगा यह और निकाल सकते वह आप शीक चोंक कैसे निकालते हैं और दो करेंगे साड़े सतरा से तो वह तो घता जैएगा सेवन के करेंगे 47.5 में तो इसको आप ब्रेक कर सकते हो सेवन इंटू 40 हो जाएगा 287 जा 49 तो टू एट्टी और 49 हो गया 329 और साढ़े तीन और जोड़ देंगे तो 332.5 इसी तरीके से इसको करेंगे 6 इंटू 60 360 और 6 इंटू 2 12 तो 302 और यह जाएगा तीन तो 375 इसको करेंगे 6 इंटू 7 426 इंटू 742 तो 420 और 42 462 और 3465 और इसकी बात करेंगे तो 9 इंटू 6 होता है 540 और 540 और यह हो जाएगा 12 और 15 तो 540 और 15 555 यह जाएगा तो इस तरीके से आप देखिए कि XI FI हमने निकाल लिया है अब आपको फटापट से क्या निकाल लेना है एक्स बार जो कि कित्ता है सिगमा FI XI अपॉन सिगमा FI तो वह हम निकाल सकते हैं सिगमा FI देख लीजिए दो और तीन पांच और साथ बारा और अठारा तीस इन वाली वैल्यूस को भी हमको एड़ करना पड़ेगा सबको तो हमारे पास सिगमा FI XI आ जाएगा जो कि आ रहा है अठारा सो साथ जीरो से जीरो कट जाएगा और यह बचेगा तो यह हमारा क्या हो गया मीन और यह हमारा आंसर है इस तरीके से आप देख सकते हैं कि हम ग्रूप्ड डाटा का मीन कैसे निकालते हैं उसमें क्लास सब्सक्राइब करने के लिए वापस से हम देखे डारेक्ट मेंद का इस्तमाल करने वाले मीन गिवन है तो हम बोलेंगे कि एक्स बार की वैल्यू गिवन है कि फिफ्टी फोर और एक्स बार कैसे निकालते हैं हमको पता है सिगमा FI XI अपन सिगमा FI तो हम टेबल बना लेत को फिल कर लेते हैं हमारे पास इंटर वेल जीरो से 20, 20 से 40, 40 से 60, 60 से 80 और 80 से 100 इसी तरीके से हम XI की बात करते हैं तो आप समझ गए कि XI कैसे निकालते हैं जो क्लास है उसकी बीच वाली वैल्यू निकाल लो अगर नहीं समझ वारा तो दोनों को एड करके डिवाट बार 2 कर दो तो आप ऐसा करोड़ी तो यहां पर दस यहां पर आप देख रहें गिजांबात यहको जाएगी 90 अब सिक्मा एक सायम निकाल लेते हैं तो वह आप देख सकते हैं दस इंटू साथ करोगे सतर आजाएगा यहां पर थर्टी पी आजाएगा यहां पर 500 यहां पर सब्सक्राइब करना पड़ेगा तो हम इसको कैलकुलेट कर लेते पहले अब इन वैल्यूस को मियां पर कर देंगे तो सिग्मा एफाइब निकाल लेते हैं साथ और तेरा हो जाएगा बीस बीस और दस तीस और नो 49 प्लस पी तो 39 प्लस पी आगया नीचे की तरफ और इसकी बात करें तो यह कितना आ रहा है सत्तर और चैसोती साथ सो और पात सो बारा सो और ग्यारा सो तेविस सो सत्तर और थर्टी पी तो यह आजाएगा 30 पी प्लस टू थ्री सेवन जीरो इसको हम सॉल्व करेंगे यह जो प्रैकिट है वह इधर चले आएगा तो यह आएगा 54 के साथ 39 प्लस पी बराबर 30 पी प्लस टेविस सो सत्तर इसको सॉल्व करेंगे 54 मल्टिप्लाइट बाइ यह जो इदर जाएगा तो 54 में से मैनस हो जाएगा तो 54 मैनस 30 बचेगा 24 पी और यह आज आएगा 2370 माइनस इस वेल्यू को हम यहां पर मैनस करेंगे तो 54 इंटु 39 को हम डंडा क्रोस डंडा से फटापर सॉल्व कर लेंगे 36 3 केड़ी 55 55 55 156 रिभी फिफ्टीन और यहां चल चुके हैं तो तो फिर हम चल चुक है दोख तो 64 अब बोबी कित्ती आ रही है यहां से आपको देख रहे हैं 264 upon 24 यह चार से चले जाएगा च्छार च्छे और दो चार छे बार और यह से चले आ गया बार तो पी की वैल्लिव कित्वी आ चुकी है 11 और यहीं हमको बतानी ती तो यह हमारा क्या है तो इस तरीके से आपने देखा तकी डारेक्ट मेथड की मदद से हम अपने गुरूप वाले डाटा का मीन किस तरीके से निकालते हैं आई हम बढ़ते आगे की तरफ नेक्स्ट आ गया है अब अब में में क्या करना होता है वो समझने के लिए आपको जो पहले का वीडियो मैं मैं एक सबार के साथ होता है इस तरीके से कुछ प्रोपरर्टी उओं तो इसमेन की तरीके सब्से पहले आप यह समझें कि इसकी जरूपशन क्या इसकी जरूपशन सब्सक्राइब क thriving सब्सक्राइब करने से किसी का फैदा नहीं तो हम चाहते हैं कि हमारी केलकुलेशन जो है वह छोटी अगर हो सके तो बिल्कुल कर लेंगे निकालो तो आप समझ रहे हैं तो आप को समझ में आ रहा हुआ है कि इस में असली एकस बार निकालने के लिए पहले हमको नकली वाला निकालना पड़ेगा यह सब क्या मैं बता रहा हूं वो अभी आपको थोड़ी देर से समझ में आएगा आप पहले इसको समझने की कोशिस करो कि मैं यहां पर आपको बता क्या रहा हूं इस वाले केस में हम क्या करेंगे हमारा जो एक्स आई है उसमें से हम एक नमबर को माइनस कर देंगे अब यह कौन सा लेना यह हमारे उपर करता है कि हमको जो अच्छा लग रहा हुआ हम उस वैल्यू को सभी वैल्यू में से माइनस कर देंगे अभी जब एक्जाम्पल आएगा तब मैं आपको बताऊंगा तो यह इस तरीके से आप क्या करोगे इस तरीके से आप निकालोगे अपना इस तरीके से क्या निकालोगे अभी तक हम एकसाई का मल्टिप्लाइ कर रहे थे एफाई के साथ पर इस बार हम केल्कूलेशन छोटी करना चाहते हैं तो हमने एकसाई में से अपनी मर्जी से एक नमबर माइनस कर दिया और उसको हमने बुल दिया कि अब जो आया है वो आया डिया एयाफ है और इसको सिगुमा एफौे से निकाल लोगेrede अगर यतना समझ गई हो असली वाला एक्स बार मिल जाएगा और हमको यही तो निकालना है तो इस तरीके से अजूम्ड मीन वाला हम निकाल सकते हैं इसमें आपको कंफ्यूज नहीं हो ना मैंने आपको क्या बता है मैं फटाफट से एक बार रिवाइस करा देता हूं कि पहले तो हम अपना जो एक्स आई है उसमें से एक नंबर को मैनस कर देंगे और इस नंबर को हमने क्या नाम दे दिया और मैंने बोला कि हमको यहां पर दो एक्स बार निकालने पड़ेंगे एक बार तो डी आई के साथ निकालेंगे तो मैं बोला हूं कि वह हमारा नकली एक्स बार है और हमको निकालना क नगली के लिए पहले हमको असली पहुंचना पढ़ेंगा जो आप XI के साथ करों इसका ओल्टा तो असली पे पहुंच जाओगे तो Xm जो नगली बार है उसमें यहां पर आप प्लस कर दोगे तो आप और इसमें पहुंच जाओगे हैं अगर आप इसको याद कर लेते हो या इसको समझ लेते हो तो अब देखे कि आपका सवाल कितना आसन वह जाता है should style आई इसके इसके डाटा है और आपको समंझ में आ रहा हुआ कि इसको हमको मीन निकाला आपको इतना पता जाएगी आप चाहो तो इससे निकाल लो अगर आपको यह में अच्छा लग रहा या फिर आपको लग रहा है कि मैं तो लंबी केल्कुलेशन कर सकता हूं तो आप जो डारेक्ट में तर्ड है उससे भी इस सवाल को सॉल्व कर सकते हो तो उसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है आप अगर अजूम में तर्से करोगे तो कैल्कुलेशन सिंपल हो जाएगी तो इसकी टेबल हम फटाफट से फिल कर लेते हैं क्लास इंटर्वेल कितना है तो दो से आठ आठ से चाउदा चाउदा से बीस बीस से चबीस चबीस से पत्तिस क्लास मार्क आप समझ गए होगे दो प्लस आठ और डिवाइड बैटू कर दोगे तो दस बाएद दो आजाएगा तो यहां पर आजाएगा क्लास मार्क पांच दो और आठ की बीच की वेल्यू ले लो तो भी क्लास मार्क आजाएगा आठ और चाउदा के बीच में कितना आ रहा है ग्यारा नहीं समझ में आ यह ठीक आई है गैप सेम रहता है तो ज़्यादा तरकेश में ठीक आती है यह तीन बारा ग्यारा और आठ अब जैसा कि मैंने आपको बोला था कि हम अपनी मर्जी से एक नंबर को अपने एक साई में से माइनस कर देंगे तो वह नंबर कौन सा लेते हैं हमारा मना है कि यह कौन सी लेना चाहरे हैं जाधा दर के इसमें हम क्या करते हैं वह अपने एक साई मैं से उसको ले लेते हैं उससे क्या रहतार है कि एक में हाली अब देखिए हैं सब्सक्राइब लोब देलिए बरावर कितना है लिए 17 तो आप देखिए कि एक साइव करूंगा 17-17 करने यहां पर 17-17 करने पर यह कितना आ जाएगा जीरो तो इसलिए मैं यहां पर डिरेक्ट ली क्या लिख देता हूं जीरो अगर इसकी बात करें तो 11 XI की वैल्ली कित्थी है 11 और एक इतना है 17 तो 11 में से 17 माइनस करोगे तो यहां पर कितना आ जाएगा लिए सब्सक्राइब इसी तरीके से यहां पर लिए सब्सक्राइब अब उसक नशुता कि अच्वेबिऑ धी और 12-12 किता हो जाएगा माइनस 72-6-18 यह तो जीरो आएगा ग्यारा इंटू चैस्टी सिक्स और बारा इंटू आठ किता हो जाएगा 96 अब आप देखे कि कैसे एजी होने वाली आपको दिख रहा होगा क्योंकि हमको क्या निकालना है एक्स बार और मैंने आपको बताया था कि एक्स बार इस वाले केसमें कैसे निकालेंगे तो पहले नकली वाला निकाल लेते हैं नकली वाला कैसे निकालोगे सिग्मा एफाई डिए अपॉन सिग्मा एपाई सिग्मा एफाई कैसे निकालेंगे माइनस 72 प्लस 66 यानि कि माइनस का 6 बचा रहे गया और माइ मैनस का 24 हो गया मैनस का 24 96 में से आप कैलकुलेट कर दोगे तो वह आ जाएगा 72 तो यहां पर आप देख रहे हो कि यह से और से चाट जाएगा एक और तीन दो आठ तो यह कितना आगया है बन पॉइंट एट अब मैंने आपको बताया था कि यह नकली है असली कैसे आएगा तो एकस बार जो है जैसा हमने एकस आई के साथ किया है उसका उल्टा इसके साथ कर देंगे यानि कि एकस एन प्लस एक अनना पड़ेगा एकस अमारा आगया वन पॉइंट एट और प्लस एक कर देंगे यानि की सेवंटीन हमने एक ही लिए तो यह आजाएगा एटीन पॉइंट यह हमारा असली एकस बार आचुका है अब आप बताओ कि इस बार कैलकुलेशन कितनी सिंपल होई हमारा काम आसानी से हो गया तो इस तरीके से में से कैलकुलेशन आसान हो जाती है और आप अगले वीडियो में मिलेंगे जब मैं आपको एक्सराइज की सॉल्व करवाँगा तो अब हम बढ़ते हैं आगे की तरफ जो की है नेक्स्ट में तो अगर आपने अजूम्ड में सम अब तो आपको स्टेफ डेविएशन में कोई दिक्कत नहीं आने वाली आपने देखा कि कैसे हमने पहले नकली निकाला था एक्स बार और फिर उससे हम असली पे पहुंचे थे और वह कैसे किया तो जो हमने एक्स आई के साथ किया था उसका उल्टा हम किसके साथ कर रहे थ तो अब यहीं चीज हम यहां पर भी फॉलो करेंगे इस बार स्टेफ डेविशन में क्या करना रहता है कि हम एक्स आई में जैसे पहले तो ए माइनस कर रहे थे आपने देखा था कि ए माइनस करने के बाद भी देखिए कि कुछ वैल्यूस जो है इनमें अगर मैं इन सभी व तो जो मेरा यूवाई बनेगा वह बहुत चोटा आएगा तो इस बार जो कैलकुलेशन होगी वह और चुटी हो जाएगी अब अगर आप इतना समझ रहे हो तो आपको समझ में आ रहा होगा कि नया जो नकली एक्स बार है वो कैसे निकलेगा तो इस बार वो निकलेगा निकली वाले में मल्टिप्लाइबाइच करना पड़ेगा क्योंकि हमने यहां पर डिवाइड किया तो यहां पर अपर प्लस का आ जाएगा और इस तरीके से हमारा असली वाला एक्स बार आ जाएगा तो यह हो गया कि स्टैप डेविशन की मदद से कैसे करते हैं इसकी मज़ लीजिए कि नकली और असली में कैसे उल्टा करते हैं कैसे हमको फॉर्मूला निकालना रहता है अब हम बरते हैं आगे की तरफ इस तरीके से सवाल है इसमें को स्टैप डेविशन की मदद से हमारा जो मीन हो निकालना है और जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया कि आप डेक्ट मैथड से भी इसडाटा का मीनन निकाल सकते हूँ आप यूम celui मिन से भी निकाल शकते हो और स्टेब्रइशन से निकालने वाले थिनों से से मांसर आए गा पर स्टैप डेविशन से 60 60 70 यह कितना है एक्स आई तो एक्स आई आप देखिए क्लास मार्क पहले की तरह तो इस बार कितना जाएगा वह इन दोनों के बीच की वेल्यू यानि की 15 इन दोनों के बीच की 25 इन दोनों के बीच की 35 45 55 और 65 एक आई तो हमको गिवन ही है तो एक वेल्यूं पूट कर देंगे चार अठाइस के पंदरा बीस सत्रा और जैसा कि मैंने आपको बताया था कि अपनी केल्कुलिशन को सिंपल करने के लिए हम अपनी मर्जी से एक नमबर मैनस करके अपनी मर्जी से किसी एक नमबर से डिवाइ तो आपका मन करें तो आप 35 को मालो अगर आपका मन करता है तो आप इनके अलावा वी कोई ले सकते उससे कोई प्रोब्लम नहीं है तो मैं लेता हूं कि ए बराबर मैंने लिया 35 और है कैसा लेंगे उसकी भी बात कर लेते हैं तो पहले हम क्या करते हैं कि x i-1 थोड़ा सा द यहां पर आजाएगी प्लस का 20 यहां पर प्लस का 30 तो आपको दिख रहा हुआ कि अगर मैं एच की वेल्यू 10 ले लेता हूं तो यह सब नमबर दस से डिवाइड हो जाएंगे अगर तो हमारा जो आंसर हो बहुत सिंपल आजाएगा यहां पर आजाएगा माइनस का दो यहां अगर माइनस का 1 यहां पर तो 0 यहां पर प्लस का वन यहां पर प्लस का थी जबहराँ करो कि यहां से एसी क्योरी कावमाइइविक घंद्टissä तो 4 x 2-8 28 x 1-28 15 x 0 तो 0 हो गया 20 x 1 20 हो गया 17 x 2 34 हो गया और 16 x 3 48 हो गया अब सबसे पहले तो मैंने आपको जैसा बताया था पहले हम एक काम करते हैं अपना नकली वाला नकली वाला एकस बार निकाल लेते हैं अगली वाला एकस बार कैसे निकल है तो f și 5 ch 65 fR onIB warning सिग्मा f5 करने सेने निकल जायेगा सिग्मा f i कर लेते हैं 16 & 17 33 33 53 55 56 58 58 & 60 तो आप देखो कि यहां से 28 और प्लस 20 करेंगे तो मैंनस 8 बचेगा मैंनस 8 यहां पर भी है तो मैंनस 8-16 तो मैंनस समझ रहे हो कि x i के साथ जो करेंगे उसका उल्टा नकली वाले के साथ कर देंगे तो असली वाला आजाएगा तो आप देख लिए एकस एन बार यानिकी 0.66 अब एकस आई के साथ हमने डिवाइड बाइच किया था यानिकी डिवाइड दस किया था तो यहां पर मल्टिप्ला प्लस 35 तो यह कितना जाएगा 41.6 हमारा ओरिजनल असली मीन आ चुका है तो यह हमारा और यह हमारा आंसर है आपको समझ में आया होगा और आपको पता लग रहा हुआ कि कौन सा सिंपल है कौन सा टफ है आपको सब क्लियर हो रहा होगा कि हमको कब कौन सा लगा लेना जो कि डारेक्ट वाला है वो तब लागा जाता है जब आप समझ रहे हों कि केलकुलेशन आपको देखके लगा रहा सिंपल होने वाली है तो ऐसा कब लगेगा जब एक्साइए और फाई की वेल्यू कैसी हो स्मॉल वेल्यू जो कि दूसरा कब लगा लोगे दूसरा लगा लोगे जब थोड़ी सी बड़ी वेल्यू सेकेंड वाला कुन सा था अजूम्ड मीन मेथड तो जब थोड़ी वेल्यू जो और उनमें कोई भी कॉइम फैक्टर नहीं आ रहा हो एक्स आइछ से जब आप एक मैनस करोगे तो कोई भी कॉमन फेक्टर नहीं दिख रहा है मालो तो आप इस मेंसे मैंसे मेंसे अगर कोई कॉमन फेक्टर दिख रहा है तो एक साइब अप एस से डिवाइट कर दोगे तो उससे क्या फायदा बनेगा कि और सिंपल हो जाएगी और इस बार आप कौन सा कर दोगे स्टैप डेवियेशन में तो यह हुआ कि मीन और टाटा के तीन तरीके क्या-क्या होते हैं अब हम इसके कुछ प्रैक्टिस लगा लेते हैं तो यह सवाल हमारे पास है इसमें आप देखिए कि इस तरीके से नंबर ओफ हाट से 74 75 से 79 और 80 से 84 तो इसका क्लास मर्क आप दिख रहा होगा दोनों की बीच की वेल्यू कित्ती दिख रहें 67 इसमें दोनों की बीच की 72 इसमें 77 और इसमें 82 एफ आई की वेल्यू गेवन है दो अठारा शोला और चार अब आप समझ सकते हो कि हम अपनी मर्जी से बापस से सब्सक्राइब कर लेंगे मैं मैं असान हो तो मान लीजी है मैं ले लेता हूं 72 इसको मैं अब और इसको आप देख हरहें ici स्तोह एक सब्सक्राइब आख तो इसको इसको मैंफ से ढ़नेट कर दूंगा यह शुत दयों कि आजेगा नॉघ यह डिएगा सब्सक्राइब को दो एक तो दो और प्लस-टोच और तो दो और यह आइक डुज करूएंमा फाइस में यह अप्लय यह बाइट कि दो decreases हेख्व असके साथ थाल गो तो तो 乐्डीप्लायय जब फृओंट और यह पंटीप्लाय और प्लस करना पड़ेगा एक क्योंकि तो पह सेवन्ठी फ्लस हो जाएंगा अब यहाँ जाएगा फैसी हो और फटीश को पॉइंट यह फ्लस सेवन्टी तो इसलिए आंसर किता जाएगा 74.75 यह हमारा क्या हो जाएगा मीन तो इस तरीके से एक्जामपल 7 हो चुका है इस वाले को गिवन है कि 120 स्टुडेंट्स का मीन हमको दिया हुआ है और इस तरीके से डाटा है अब आपको एक्स और वाई की जो जो बैलियू से वह हमको सॉल्व करके बतान हमको गिवन है अब यहां पर हमको एक्स बार की वैल्यू गिवन है जो की किता है 59 और यह एक्स बार कौन सा है असली वाला तो आपको पता है कि पहले हम नकली वाला निकालेंगे फिर क्यलकुलेशन के साथ उसको निकाल लेंगे सबसे पहले तो आपको यहां पर चीज किता मिल जाएगा एक्स प्लस वाई प्लस नबबे आप इन वेल्यू स्कुरेट करो तो यह इसके बराबर आएंगी और यह किता है एक सो बीस तो इस तरीके से एक्स प्लस वाई कि वैल्यू कित्ती आ गई है 90 अब नेक्स्ट आप देखिए कि हमको यूई की केलकुलेशन करनी है और इसमें आप समझ सकते हैं कि एक्स आई के साथ ए और एच हम अपने मन से लेते हैं तो आप देखिए कि मैं इस वाली वैल्यू को ए ले लेता हूं उससे सबसे बड़ा फायदा क्या होगा कि यहां पर आजाएगा जीरो जब आप प्चपन में से पचपन को मैनस करोगे एक्साइप 55 और एक्साइफ 55 तो यहां पर कित्ता जाएगा जीरो तो एक्स इंटू-0 यहां पर जब यूई-फ आई करोगे तो यह वेल्यू कित्त आएग कर रहे हैं तो मैंनस पछास आएगा और की वैल्य में लेहरा हूंकि 10 तो मैं पचास अपम दस या आड़ा मैंनस का 5 या जदूर या जद्धक हथा इसी यह दो य nah चाइक की अपटायगी फजिर्फ यह करेंगे तो यह किता रहा है यह जीरो बाइस तो स्मझनी है आपको पता है कि ऑपॉन सिख्मा एफाई सिख्मा एफाई की वेल्यू मुझे पता है 120 है और सिख्मा एफाई हुआ ही मैं निकाल लेता हूं तो आप देखिए कि जब हम इसका कैलकुलेशन करेंगे तो 54 54 108 और 9 direct online 117 तो नीचे की तरफ में और प्लस ऐसीँ और भाई यहां तो हमने इन सारी वेल्यूर्य सो यहां पर लिख लिए मांइस वाली देख लें तो माइनस पांच और माइनस फंद्रा बीस माइनस माइनस चालिस माइनस चालिस और माइनस बारा माइनस 52 और माइनस जेवंटिटी प्लस फोर वाई उपर की वेल्यू आगई यह हमारा नकली एक्स बार है अब आपको पता है कि नकली से असली में जाने के लिए क्या करना पड़ता है इस तरीके से असली एक्स बार आता है तो यहां से आपको दूसरी कोशन बनती दिख रही होगी एक्स एन बार की वेल्यू यहां पर आपको पता है इसमें आपको किसका मल्टिप्लाइब करोगे तो जीरो से जीरो कर जाएगा तो उपर बनेगा फॉर्टी फोर प्लस फॉर व तो यह बहुत बनेगा फॉर्टी फोर फॉर प्लस फोर वाई अपॉन ट्वेल्व यह इदर आ यहां पर एंपर रखोगे तो तो यह इदर जाएगा सोरी यहां पर बनेगा 30 तो यहां पर रखोगे तो एक्स प्लस वाई बराबर किता है 30 तो यह अगर बने तो एक्स बराबर किता जाएगा तो कैसा लगा आप लोग कमेंट करके जरूर बताना अगर आपको वीडियो से कुछ सीखने मिला तो आप लाइक कर दीजिए और इसी तरीके के वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए आप इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर सकते हैं जबता के लिए, बाइ-बाइ